हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोरे और dear there is a big news, एक बड़ी खबर है। खबर क्या है भाई? तो Return Of La-Nina, यानी कि ला नीना की होगी एंट्री। और जैसा बीते वर्षों में आपने देख रखा है कि भाई भारत हो या फिर विश्व हो, वो लगातार अल नीनो को फेस कर रहा था। I think आप लोग अपडेटेड होंगे और नहीं है तो इस वीडियो को आगे ध्यान से देखिएगा, आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा कि एग्जैक्टली अल नीनो ला नीना में डिफरेंस क्या है और क्यों ये इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है कि भाई पूरे विश्व को ये प्रभावित करता है। आपको मैं बता दूं, याद रखिएगा कि अभी अप्रैल मई के बाद से ला नीना की कंडीशन प्रशांत महासागर अर्थात पैसिफिक ओशन में क्रिएट होंगी और इनके क्रिएट होने के साथ मैं आपको बताऊं तो welcome, good news for India, good news for Australia. अच्छी खबर है भारत के लिए, अच्छी खबर है भाई ऑस्ट्रेलिया के लिए। कहूं मैं आपको तो वो वो सभी महाद्वीप जो हिंद महासागर से सीमा बना रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके लिए पॉजिटिव न्यूज है कि भाई आ चुका है ला नीना। फाइन, अल नीनो की एंडिंग हो चुकी है, होने वाला है अप्रैल के महीने के बाद से आपको इसका असर देखने को मिलने लगेगा। भारत में कृषि बेटर होने की संभावना है। अब आइए इसे समझते हैं कि एग्जैक्टली बेसिकली ये होता क्या है। तो अगर मैं आपको समझाऊं तो यहां आप ध्यान से देख पाएंगे कि जो अल नीनो की कंडीशन है, पहले हम ला नीना पर फोकस करें तो आप जल्दी ही इसे समझ पाएंगे, बाद में हम इसे डायग्राम से भी समझेंगे। ध्यान दीजिए, अल नीनो की जो कंडीशन है ये नॉर्मल कंडीशन का एक्सट्रीम होना है, यानी कि प्रशांत महासागर जो आपको दिखाई दे रहा है पैसिफिक ओशन, इस पर जो नॉर्मल कंडीशंस है उसका एक्सट्रीम हो जाना, उनका और उग्र या आक्रामक हो जाना, ये एल नीनो कहलाता है। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात मैं कहूं तो एक लाइन कही जाती है, इस लाइन को आप ध्यान से सुनिएगा। हिंदी में से कहा जाता है कि प्रशांत महासागर में चलने वाली हवाओं का दिशा में परिवर्तन एक स्थानीय घटना है, लेकिन इसका वैश्विक प्रभाव होता है। This is a local phenomena having a global impact. पूरे विश्व पर इसका स्पष्ट प्रभाव देखने को मिलता है। कैसे? तो आइए मैं आपको समझाऊं, तो ध्यान से देखिएगा। अगर मैं आपसे कहूं भाई कि सामान्यतः क्या होता है, तो सामान्यतः आप देखेंगे कि जो दक्षिण अमेरिका वाला पोर्शन है, इस एरिया में हम्बोल्ट करंट के प्रभाव के कारण यहां के सागर के जल का तापमान कम होता है। तापमान कम होता है तो भाई दाब जो है वो ज्यादा होगा। सेम एज ऑस्ट्रेलिया वाले पोर्शन में, यहां पर जो गर्म जलधारा का प्रभाव है, ये पूर्वी भाग है, पूर्वी भाग में गर्म जलधारा का प्रभाव होता है और गर्म जलधारा के प्रभाव के कारण डियर आप पाओगे कि यहां पर प्रेशर जो है वो लो हो जाता है, टेम्परेचर हाई प्रेशर लो, और डियर कुछ इस प्रकार से जो है विंड ट्रेवल करते हुए आती है। अब चूंकि विंड यहां ट्रेवल करते हुए आएगी तो यहां पर यह गर्म होकर ऊपर उठेगी और जब ऊपर उठेगी तो ऊपर उठने वाली विंड हाइट कम होने से टेम्परेचर कम होता है, टेम्परेचर कम होने से मेघ बनेंगे, मेघ से वर्षा हो जाएगी, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, देन आफ्टर रेनफॉल होगा, झूम के सावन आएगा ऑस्ट्रेलिया में। अब यहां पर जब विंड ऊपर उठती हैं तो ध्यान दीजिएगा, अगर मैं आपको बताऊं तो यहां से विंड जब ऊपर उठना स्टार्ट होंगी तो ऊपर उठती हुई विंड यहां आएंगी और इसके पश्चात ये हिंद महासागर में इस स्थान पर गिरेंगी और विंड के नीचे गिरने से प्रेशर हो जाएगा हाई और यहां गिरने वाली विंड भारत की तरफ करेंगी प्रवेश जब आएगा indian monsoon और वेलकम। यही नॉर्मली होता है। और जब यही कंडीशन जो मैंने आपको अभी बताई कि भाई यहां के तापमान, यहां का जो सागरीय जल है इसका तापमान अगर और कम हो जाए तो भाई और भी ज्यादा प्रेशर हाई बनेगा, और ज्यादा प्रेशर हाई बनेगा तो ज्यादा से ज्यादा विंड ऑस्ट्रेलिया पहुंचेंगी, और ज्यादा विंड ऑस्ट्रेलिया पहुंचेंगी तो डियर यहां पर और ज्यादा हाई प्रेशर बनेगा, और ज्यादा हाई प्रेशर बनेगा तो झूम के सावन आयोरे होगा। यानी कि भारतीय उपमहाद्वीप कहें या कहें हम ये पूरा एरिया, इस पूरे प्लेस में पर्याप्त वर्षा देखने को मिलेगी। आई थिंक आप लोग अपडेटेड हैं भाई कि भारत में आज भी जो कृषि है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट करती है हमारे monsoon पर, और monsoon डायरेक्टली इफेक्ट होता है बेसिकली el nino और la nina से। अब ये जो कंडीशन आपने समझी, ये वर्तमान में हमें जो न्यूज है, जो ऑब्जर्वेटरी यूनिट्स हैं, इनके द्वारा बताया गया है कि भाई यहां का तापमान हो रहा है कम, अर्थात अब कंडीशंस पॉजिटिवली इंड्यूस हो रही हैं, निर्मित हो रही हैं और हमें देखने को मिलेगा एक बेटर monsoon. पर अब चूंकि ये बात भाई न्यूज पे है तो आइए जरा समझते हैं कि एग्जैक्टली इसका उल्टा क्या होता है। इसका उल्टा होता है, इसे कहा जाता है लानीना। फाइन। अब लालीना क्या है तो देखिए, कारण के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा, मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा what is El Nino and La Nina. पर अगर हम समझने की दृष्टि से देखें तो ध्यान दीजिए, कुछ कारणों वश अगर इस स्थान के जल का तापमान कम जो होना चाहिए उसकी जगह ज्यादा हो जाए, यानी कि यहां पर टेम्परेचर हाई होना स्टार्ट हो जाए कम की जगह, यानी कि तापमान हो जाए ज्यादा, तो दाब हो जाएगा भाई कम।
और अगर दाब यहां कम हो गया तो जो पवनें हैं वो इस स्थान से चलना स्टार्ट कर देंगी। अब आप समझिएगा, इस स्थान से चलने पर पवनें जब इस दिशा में जाएंगी तो यहां से ऊपर उठेंगी, रादर देन कि वो यहां से ऊपर उठती, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के तरफ से पवनें ऊपर नहीं उठेंगी। और पवनें अगर यहां से डियर ऊपर नहीं उठी तो फिर वो इस स्थान पर गिरेंगी कैसे? और अगर ये पवनें इस स्थान पर नहीं आएंगी तो ध्यान से समझिएगा, पवन अगर इस स्थान पर नहीं आएगी तो भाई हमारे यहां जो monsoon आता है वो वीक हो जाएगा। यानी कि इस स्थान से पवन का ना उठना, बकाय आप पाएंगे यहां से उठना। मतलब पवनें अगर यहां से ऊपर उठेंगी तो ये वो इलाका है जहां इस स्थान पर आपको देखने को मिलता है भाई आटाकामा का मरुस्थलीय भाग। और इस मरुस्थलीय भाग में जब पवन यहां से ऊपर उठेगी तो यहां वर्षा हो जाएगी और आ जाएगा दक्षिण अमेरिका में फ्लड, यानी कि बाढ़। दक्षिण अमेरिका में बाढ़ आ जाएगी, ऑस्ट्रेलिया में पड़ जाएगा सूखा, यानी कि ड्रॉट। और ऑस्ट्रेलिया में सूखा पड़ेगा तो भाई इसका प्रभाव आपको भारत में भी दिखेगा। जब पवन यहां से उठी नहीं है तो यहां गिरेगी कैसे? अगर पवन गिरी नहीं तो यहां पर लो प्रेशर ही रहेगा। और डियर अगर यहां लो प्रेशर है तो भारत की तरफ विंड कम आएंगी और कम आती हुई विंड हमारे यहां भी ड्रॉट अर्थात सूखा लेकर आएंगी। तो भारत में भी पड़ जाएगा भाई सूखा, इस पूरे एरिया में पड़ेगा सूखा। यह कहलाता है el nino and la Nina. यानी कि पूरा गेम जो है वो कुल मिला के प्रशांत महासागर के दो हिस्सों में, यानी कि एक दक्षिण अमेरिका का, एक जो है वो ऑस्ट्रेलिया का, यहां पर सागरी जल के तापमान के कारण सारा गेम आपको दिखाई देता है। अब अगर मैं आपको सहज शब्दों में बताऊं तो एक सेल कहलाती है जिसे कहते हैं Walker cell. Okay, Walker cell क्या है भाई? तो सामान्य स्थिति में साउथ अमेरिका के आसपास के जल का तापमान जो है वो होता है कम। कम है क्योंकि यहां पर है हम्बोल्ट जलधारा। हम्बोल्ट जलधारा के कारण पवनें ठंडी होकर नीचे गिरेंगी, नीचे गिरकर ये ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाएंगी, ऑस्ट्रेलिया से गर्म होकर ऊपर गिरेंगी, ऊपर की ओर जाएंगी। एक भाग यहां गिरेगा भाई, एक भाग हिंद महासागर में, और हिंद महासागर में गिरने वाला भाग भारतीय उपमहाद्वीप में, और वर्षा ही वर्षा। सेम बात। ये जो सेल कहलाता है, इस सेल का नाम याद रखिएगा, इसे कहते हैं वॉकर सेल। अब इसी के विपरीत जो स्थिति है, आइए जरा इसे देखते हैं। और इसे जानने से पहले देख लीजिए, जब पवनें यहां से ऊपर उठकर नीचे यहां गिरती हैं, ध्यान से देखिएगा, जब यहां गिरती हैं भाई पवनें तो टर्न लेकर भारत में आ रही monsoon की पवनों के साथ मिल जाती हैं, और जब ये मिल जाती हैं तो भारतीय monsoon ठीक से ट्रिगर होता है और भी ज्यादा मॉइस्ट विंड आती है और हमारा monsoon सॉलिड। बट अब आइए जरा नेगेटिव स्थिति पर। याद रखिए, जिस वर्ष यह कह दिया जाता है कि यह है भाई अल नीनो का ईयर, अर्थात उस वर्ष सामान्य से विपरीत स्थिति होगी, जैसा मैंने आपको बताया, और इस समय भारतीय monsoon नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा। मेरी लाइन को याद रखिएगा, मैंने कहा था local phenomena with global impact, एक स्थानीय घटना जिसका वैश्विक प्रभाव है, जिसमें आप पाएंगे कि भारतीय monsoon नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, ऑस्ट्रेलिया में सूखे के कारण फॉरेस्ट फायर होगी, इसके अलावा साउथ अमेरिका में अटाकामा के मरुस्थल में बाढ़ आ जाएगी, साथ ही आप पाएंगे उत्तरी अमेरिका में सामान्य से कम वर्षा होगी, चक्रवातों की संख्या कम हो जाएगी, because जो दक्षिण अमेरिका से हवाएं ऊपर उठेंगी वो नीचे आएंगी तो उत्तरी अमेरिका के जो मैक्सिको की खाड़ी है वहां गिरेंगी, तब वहां पर चक्रवातों की संख्या कम और यूएसए में चक्रवाती वर्षा कम। इसके पश्चात हरिकेन की उत्पत्ति कम हो जाएगी। साथ ही जो यूरोप है यहां पर ठंड का तापमान और कम और गर्मी का तापमान बढ़ेगा, यानी कि अल नीनो कहीं ना कहीं यूरोप में ले आएगा लू जैसी स्थिति, आपने न्यूज में पढ़ा होगा। साथ ही आप पाएंगे अफ्रीका में कम वर्षा, अफ्रीका में तापमान का, यानी कि इमेजिन करें सिर्फ एक घटना केवल जो प्रशांत महासागर में बह रहा पानी है इसके साथ होती है, इस घटना का वैश्विक रूप से कितना प्रभाव है, कितना बड़ा इंपैक्ट है। फाइन, अगर मैं आपको बताऊं तो यहां ध्यान से देखेंगे आप तो आपको बेहद ही आसानी से समझ में आएगा कि क्यों हम इसे local phenomena with global impact कहते हैं। This is world map, this is दक्षिण अमेरिका, ये दक्षिण अमेरिका है। इसके पश्चात आप जाएंगे तो भाई ये हमारा उत्तरी अमेरिका वाला पोर्शन है, इसके साथ ही दिस इज कैलिफोर्निया वाला पार्ट, इसके पश्चात आएंगे तो ये है अफ्रीका वाला पोर्शन, यहां से चलते हुए जाएंगे तो ये भाई अरब का प्रायद्वीप अर्थात अरेबियन पेनिनसुला है, यहां है भाई हमारा ग्रेट इंडिया, और इस तरीके से चलते हुए अगर हम आए तो आगे जाते हुए कामचटका का प्रायद्वीप and this is the whole part. यहां से आप आएंगे तो ये है भाई यूरोप, यूरोप से चलते हुए आए तो ये वाला हिस्सा आपको दिखाई देगा, डन, और यहां पर आपको दिखेगा भाई ऑस्ट्रेलिया। तो ये कुल मिला के कहीं ना कहीं हमारा वर्ल्ड मैप दिखाई देगा, और इस वर्ल्ड मैप में इंडोनेशिया वाला पोर्शन हमने स्किप करा है। ओके, अब देखिए जरा, हम अगर मार्क करें तो इस एरिया में इफेक्ट दिखाई दे रहा है, जहां पर जो है वो या तो सूखा या तो बाढ़, अल नीनो और ला नीना की कंडीशन। भारतीय उपमहाद्वीप पर इफेक्ट, सूखा नहीं तो जो है पर्याप्त वर्षा। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में इंपैक्ट, जहां पर फॉरेस्ट फायर की घटना से लेकर जो है वो पर्याप्त वर्षा। और अगर मैं आपसे कहूं तो सेकंड डायमेंशन, भाई उत्तरी अमेरिका में चक्रवाती वर्षा की कमी नहीं तो चक्रवातों का इंटेंसिफिकेशन। इसी प्रकार से इस स्थान पर देखें तो यूरोप में ठंड का तापमान कम हो जाना, गर्मी का तापमान बढ़ जाना और लू जैसी स्थितियों का निर्मित होना। यानी कि पूरे विश्व में प्रशांत महासागर की पवनों का इंपैक्ट है। आई थिंक आपको ये चीजें बेहतर तरीके से समझ में आई होंगी। अब अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो पहली चीज तो भाई आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि क्या आप इस पर एक डिटेल वीडियो चाहते हैं। अगर आप चाहेंगे तो डिटेल में हम el nino La Nina के होने के पीछे के कारण को समझेंगे। क्लियर है? अब यहां पर ध्यान दीजिए कि आप शायद अपडेटेड हैं, अगर नहीं तो जान लीजिए भाई, डबल धमाका सेल के तहत StudyIQ के वो कोर्सेज जो 1 अप्रैल से प्राइस हाइक के साथ आने वाले हैं, उन कोर्सेज में अभी ड्रॉप है और इवन इस कॉस्ट से भी कम कॉस्ट पर आप इसे प्रिवेल कर सकते हैं by using A K live code. इस कोड का यूज करने पर यह कोर्स आपको जो है वो बाईस हजार रुपए का दिखाई देगा। One to one mentorship, crash course के साथ मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम आपको इसमें मिलेगा। अब अगर आप इस कॉस्ट को वन गो पे नहीं कर पा रहे हैं तो आपके पास अभी जब तक ये सेल ऑन है, यानी कि आज की डेट तक, आपके पास ईएमआई, वो भी नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन है। मिनिमम कॉस्ट पर इन कोर्सेज को परचेस करें, अपने फर्स्ट अटेम्प्ट को बच्चे अपना फाइनल और सक्सेसफुल अटेम्प्ट बनाएं। Thank you, have a very nice day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.